डखल नियुज के सभी दर्शकों को मैं उज्जेन से रवियरोरा सरोच नमन करता हूँ आज के कवीता समय कारिकरब में आप सभी का सौगत है अभिनिंदन है आपके समक्ष वर्तमान में जो परिस्तियां है उसके लिए एक छोटी सी रचना पेश कर रहा हूँ अब तो सांसे भी छान कर लेने लगे हैं हम यूही डर-डर कर जीने लगे हैं हम इस कोरोना ने तो जीने का ढंग ही बलन दिया नजदीकियों से दूरी बना कर जीने लगे हैं हम यूही डर-डर कर जीने लगे हैं हम गले मिलने की रवायत अब खत्म हो गई है इशारों इशारों में ही मिलने लगे हैं हम समय बड़ा कठिन है कठिन दोर चल रहा है और हम इस महामारी के जीत के और अग्रसर हैं जिन्दगी वापस से अपनी रोनकों के साथ में लौट रही है बाजार खुलने लगे हैं हम राहें हो रही गुलजार हैं सन्नाटे में भी एक शोर सुनने लगे हैं हम सन्नाटे में भी एक शोर सुनने लगे हैं हम अब सांसें भी छान कर लेने लगे हैं हम बरतमान महामारी में हमारे देश के बच्चे जो बाहर नुकरी कर रहे हैं पढ़ रहे हैं आज सब अपने अपने देश के लोट के आ रहे हैं और देखें, वो भी क्या गह रहे हैं, अपनी डाली से बिछडे पंची भी कह रहे हैं, अब अपने घरोंदों की और लोटने लगे हैं, हम, अब सांसें भी छान कर लेने लगे हैं, हम. एक छोटी सी रचना, जो माता भेनों के लिए लिखी है, आशा करता हूँ, आप सभी को पसंद आई की, यह जे पेश है, तुम बेटी हो, तुम बहन हो, मानवता का गहन चिंतन हो, समाती है सारी श्रस्टी तुम में, तुम ही स्रस्टी का स्रजन हो, और जब पत्नी बन इठलाती हो, तुम दो घरों का समान हो, तुम दो परिवारों का समान हो, और माबन पूर्ण हो जाती हो तुम, तुम वास्सले का अभिमान हो, फूल सी कोमल वज्र सी कठोर हो तुम, तुम अपने परिवार का संबल हो, तुम बेटी हो, तुम बहन हो, मानवता का चिंतन गहन हो, सभी को साधर नमन, जैहिन चैभारत. व्यापार से उद्योगों था, राज़्टीती से कूट मीती था, दखन न्यूद, आप के हत्र, आप देख रहे हैं, दखन न्यूद, झाल